सर्दियों का मौसम आते ही ताजमहल का दीदार पर्यटकों के लिए चुनौतीपूर्ण हो जाता है। सोमवार को भी ऐसा ही नजारा देखने को मिला, जब सुबह के समय ताजमहल स्मोग की मोटी परत से ढक गया। इस स्मोग ने ताजमहल की खूबसूरती और उसकी चमक को फीका कर दिया, जिससे पर्यटक मायूस नजर आए।
सर्दियों का मौसम आते ही ताजमहल का दीदार पर्यटकों के लिए चुनौतीपूर्ण हो जाता है। सोमवार को ऐसा ही नजारा देखने को मिला, जब सुबह के समय ताजमहल धुंध और स्मॉग की मोटी परत से ढका रहा। सोमवार को ताजमहल के आसपास घना स्मॉग छा गया, जिसने इस ऐतिहासिक धरोहर की चमक को पूरी तरह फीका कर दिया। आमतौर पर सफेद संगमरमर से बनी यह इमारत, जो अपनी अनोखी चमक के लिए जानी जाती है, स्मॉग के कारण धुंधली दिखाई दे रही थी। सुबह सुबह ताजमहल देखने पहुंचे पर्यटकों को उसकी स्पष्ट झलक नहीं मिल पाई। ताजमहल के पास मौजूद यमुना नदी के किनारे भी धुंध और प्रदूषण का असर साफ देखा गया। ताज का दीदार करने आए एक पर्यटक ने कहा कि ताजमहल को देखने का सपना था, लेकिन धुंध और स्मॉग के कारण उसकी सुंदरता का पूरा अनुभव नहीं हो सका। हम उम्मीद कर रहे थे कि सुबह की रोशनी में ताजमहल अपनी पूरी चमक के साथ दिखाई देगा, लेकिन धुंध ने इसे ढक दिया। यह स्मॉग न केवल ताजमहल की चमक को फीका कर रहा है, बल्कि इसकी संरचना को भी नुकसान पहुंचा रहा है। SEA NEWS के लिए गोपाल शर्मा की रिपोर्ट।